Hello everyone, कैसे हो आप सब? Hope करता हूँ, आप सब अच्छे होंगे गाला, question paper number 1 का हमारा solution complete हो चुका है हमारा paper number 1 4 section में आया है, section A, section B, section C और section D हमारे 4 वीडियो के अंदर हमारे ख़बर हो चुके है हम लोग question paper 2 का solution आप के लिए ले के आ रहे हैं, ठीक है? Okay, तो section A हमारा complete हो चुका है हम लोग section B के तरफ आगे बढ़ते हैं, ठीक है? Okay, तो मैं section B की बात करूँ तो अभी आप लोगों मालूम पर गया है कि क्या हमारा चल रहा है pattern, ठीक है? इस अभी क्या करना है हमको answer any 9 questions out of the 13 questions Board exam में आपको 13 questions आएंगे आपको आले attempt 9 ही करने है जो आपको easy लगता है, जो आपको आते हैं आपको आपको attempt करने है पर यहां पर हम समझने के लिए सब समझेंगे ठीक है? और कुछ problem होता है आपको तो आप मुझे बोल सकते हो comment में कि यह problem हो रहा है आप इसको फिर से explain कर दो तो section B का question नमर पहला और paper के recording question नमर 25 ठीक है? क्या बोल रहा है find the zeros of the quadratic polynomial यह हमको polynomial देखे रखा है, इसको हमको zeros find करना है, उसको क्या करना है इसको verify करना है relation between the zeros and the coefficient ठीक है? बाद में इसको है न हमको इसके relations को भी हमको क्या करना है, verify करना है ठीक है? पहले हम इसको solve करते हैं अगर मैं इसको solve करूँ तो मेरा polynomial क्या देखे रखा है मेरे को 4s² minus 4s plus 1 यह मेरा हमको polynomial देखे रखा अब इसको solve करना है, ठीक है? अगर मैं इसके zeros find करूँ तो क्या करेंगा है? यूज करेंगा हम splitting the middle term, क्या होता है? जो तो क्या होता है यूज करने पर और minus 2 or minus 2 लो when multiply करने पर 4E होगा ठीक है? और plus 4E होगा और minus 2 or minus 2 क्या होजाएगा हमारा middle term आ जाएगा minus 4 जहां पर क्या होजाएगा? 4s'² plus 1, यह क्या होजाएगा हमारा minus 2s और minus 2s इसमें और इसमें common क्या है? इसमें common डिखो 2 common हैauen सब्सक्राइब और कुछ common दिखराये आपको? यहां तो नहीं दिख रहा हुं तो garbage 2 गचे जा م् golden ए टिकए इसमें क्या province क्लमन नए कुछ common नहीं है मतलब क्या क्लमन्ंड आएगा बंगर इनदर की कि चेंज ओ जायगी तो माइनस टिक़ है तो क्या आ रहेगा हमारा 2s-1 और 2s-1 it means s क्या value आ गई मेरे पास 1 by 2 और 1 by 2 तो हमको यह 0s मिले है ठीक है यह हमको 0s मिले 1 by 2 1 by 2 अब यह हमने find कर लिया 0s हम कुछ को verify करना है अब बुलों के भी हम verify कहां पर करना है तो आपके पास दो relation एक relation क्या है ठीक है alpha plus beta क्या होता है minus b upon a और एक sum के लिए आपके पास यह है और product के लिए क्या है आपके पास alpha into beta क्या होता है c upon a अब alpha क्या होगा आपका पहला 0 plus beta क्या है आपका दूसरा 0 यह आपका alpha यह आपका बीटा है equal to minus b की value कितने है आपके पास, देखो b की value आपके पास minus 4, यहां पे क्या आजाएगा minus 4 ठीक है, upon में a, a क्या है आपके पास 4, अब solve करते हैं यहां पर lcm क्या आएगा, यह मेरा left hand side है, यहां पर क्या आएगा, lcm आएगा 2, उपर क्या आजाएगा 1 plus 1, यहां पर देखो minus और minus, इसको solve करना है आपको इस तरफ ही और इसको solve करना है इस तरफ ही, दोनों को आपको इसने combine नहीं करना है, बस दोनों अगर equal आ रहे हैं, आपने इसको verify कर लिया, यहां पर देखो माइनस माइनस क्या हो गया प्लस 4 अपान 4 यहां पर क्या हो गया 1 प्लस 1 2 अपान 2 यह क्या हो गया 4 अपान 4 cancel करोगे 1 cancel करोगे 1 1 equal to 1 मतलब left hand side आपका equal आ रहा है right hand side के यह अब यह भी देख लेते 1 by 2 यह भी क्या है 1 by 2 C की value कितनी है 1 और A की value कितनी है 4 यह कितना हो जाएगा 4 1 into 1 1 2 into 2 4 यहां भी क्या हो जाएगा 1 by 4 equal आ रहा है मतलब left hand side equal to right hand side hands proof ठीक है यही आपको verify करना था hands proof ठीक है तो इसे के साथ हमारा first question खतम होता है इसको आप यगार देख लेना अच्छे से इस type का same question आपके मुख के अंदर आपको दिया होगा है ठीक है हम आगे बढ़ते next question की तरफ ठीक है next question क्या कह रहा है देखो यहां पर ध्यान से find a quadratic polynomial for which the sum and the product of zeros are root root के अंदर the square root के अंदर 5 and 3 by 4 respectively इसका मतलब आपको सम की value कौन सी है पहली वाली आपकी सम की value है सम की value आपकी पहली वाली है और दुछाली किस की value आपकी product की value है ठीक है तो आपको यहां पर देखे रखा है सम की value देखे रखा है root में 5 और यहां पर क्या देखे रखा है product की value 3 by 4 ठीक है तो समझता है यहां पर ध्यान से सम की वैलू हमको देखे रखा है रूट में 5 और पोड़क हमको देखे रखा है 3 by 4 अब सम का फॉर्मूला क्या होता है अल्फा प्लस बीटा यह क्या होता है रूट 5 देखे रखे और अल्फा इंटो बीटा क्या होता है 3 by 4 आपको फॉर्म करना है quadratic polynomial आपको है ना 0 देखे रखे इससे आपको quadratic polynomial फॉर्म करना है आपको फॉर्म करना है quadratic ठीक है quadratic polynomial तो इसका एक direct formula होता है formula क्या होता है हमारा x square minus अल्फा प्लस बीटा x प्लस अल्फा इंटो बीटा एक्वेल टो 0 यह आपका direct एक formula होता है अल्फा प्लस बीटा के वैलू कितना है root 5 में x प्लस अल्फा इंटो बीटा के वैलू कितना है 3 by 4 equal to 0 अब यहां प्लस नहीं मतलब 1 यहां भी कुछ नहीं मतलब 1 तो इसका LCM क्या आजाएगा इसका LCM आजाएगा 4 ठीक है तो यह क्या हो जाएगा 4x का स्क्वेर माइनस 4 अंडर root 5 x प्लस 3 equal to 0 अब यह 4 यहां गया तो क्या हो जाएगा 0 तो हमारा polynomial क्या आएगा 4x का स्क्वेर माइनस 4 root 5 x प्लस 3 equal to 0 बट यह आपका quadratic equation है क्योंकि यहाप equal to 0 है तो यह क्या equation अगर आपको polynomial लिखना तो क्या होगा आपका 4x का स्क्वेर माइनस 4 अंडर root 5 x प्लस में आ जाएगा आपका 3 यह क्या हो गया आपका quadratic polynomial इसी के साथ हमारा इसका solution भी खतम होता है हम आगे बढ़ते next question की तरफ ठीक है अब next question क्या बोल रहा है देखो find the root of the equation यह आपको इक्वेशन देखे रखा है by factorization method chapter number 4 जिसमें 2 method है एक तो मारा factorization method इसरा कौन सा है हमारा quadratic formula अब बोलोगे भाईया factorization method कौन सा है तो फिर यह कोई बात नहीं बनेगी क्योंकि यह आपको पता होना से है कि splitting the middle term ही आपका क्या है factorization method है इस पर हमको solve करना यह हमको question देखे रखा है तो क्या करते है splitting the middle term और the first sum को और last क्या है multiply करें कितना हो जाएगा 12 plus minus minus ठीक है तो मैं पहले है ना multiply करता हूं values को वाद में multiply करता हूं sign 4 ठीक है कि mistake ना हो अब कोई ऐसा number रूंडो कि multiply करने पर यह number आए और plus minus करने बीच का term है तो 4 3 जा कितना हो जाएगा 4 3 जा 12 अब मैं minus 4 लोंगा और plus 3 लोंगा तो minus 4 में प्लस 3 जाएगा तो क्या बचेगा minus 1 ठीक है इट मीज हमां इसको split कर सकते है तो यह टेवल में 3 भी 6 भी आता और 4 भी आता और एक एक्स कॉमन रिमेनिंग क्या बच गया 3 x minus 2 ठीक है अब यहां पर देखो प्लस कॉस कॉमन यह क्या आएगा वन यह क्या हो जाएगा 3 x minus 2 equal to 0 तो यह और यह से में मतलब आपका step सही है तो इसको 1 time लिखो 3 x minus 2 को और रिमेनिंग क्या है 2 x plus 1 उसको 1 time लिखो 2 x plus 1 it means 3 x minus 2 equal to 0 एक तो यह हो गया ज़रा क्या हो गया 2 x plus 1 equal to 0 x की value क्या हो जाएगी यह minus 2 यहां क्या हो जाएगी plus 2 upon में 3 x की value कितनी आ जाएगी 2 by 3 यहां पर देखो plus 1 यह क्या हो जाएगा minus 1 और यहां multiply में क्या हो जाएगा divide x की value क्या हो जाएगी minus 1 by 2 तो x की value आ गई एक पर 2 by 3 और एक की value क्या आ गई minus 1 by 2 तो यह आपके 2 root है ठीक है आप लिख सकते हो root are 2 by 3 and minus 1 by 2 तो यह आपका answer हो गया तो इसी के साथ हमारा third question भी खतम होता है हम आगे बढ़ते next question की तरफ ठीक है अब next question क्या बोल रहा है देखो check whether 301 301 is a term of the list number 5 11 17 23 तो समझना देखो आपको check करना है कि तो 301 है ना वो कौन से टम पे आएगा बस मैंना समझा दिया आपको simple में कि तो 301 उसको last term मानो ठीक है इसको last term मानो और check करना है कि तो 301 है वो कौन से टम पे आएगा ठीक है और आपको यहां पर एक a p दिया हुआ है बस इतना आपको समझना है तो a p क्या दिया हुआ है देखो, एपी देखे रखा है, 5, 11, 17, 23, dot dot dot, और आपको check करना है, कि 301 कौन से नमर प्याएगा, ठीक है, 301 कौन से नमर प्याएगा, इसको माल लो, an, इसको माल लो, last term, a क्या हो जाएगा, a हो जाएगा, a हो जाएगा, a2-a1, 11-5, कितना हो जाएगा, a मिल गया, d मिल गया, आपको last term मिल गया, तो आपको formula यूज करना है, an वाला, a plus, n-1, d, an कितना है, 301, a कितना है, 5, n-1, d कितना है, 6, अब 301, यहाँ, plus 5, यहाँ, क्या हो जाएगा, minus 5, equal to n-1, by 6, तो 301 में से 5 गया, तो कितना बचेगा, 296, equal to n-1, यहाँ, यहाँ, 6, यहाँ, यहाँ, 6, यह multiply में, आए, क्या हो जाएगा, divide, 296 by 6, answer क्या आएगा, n-1, अब solve करते हैं, देखो, यहाँ, ध्यान से, solve करों मैं, तो, यह cut करों मैं इसको देखो, तो, यह कितना cut हो, कितना हो जाएगा, 3 हो जाएगा, 3, यहाँ पर cutzag कितना हो जाएगा, 29 Isar, 9 Isar कितना हो जाएगा, 27, टिक है? ओ, OK, मैं, OK, 설ी, sorry, 1 minute, my mistake, मैंने क्या, कि या 2, 3, जा, टीक है, 2, 3, Siar 6 हो यहाँ, यहाँ, और किसे cut होगा ये? Okay, so cut करेंगे, ठीक है, यहां पर cut कर रहा हूँ, तो देखो, यहां पर cut नहीं हो रहा है, मेरा answer किछ में आ रहा है? Point में आ रहा है, cut क्या हो रहा है? Cut नहीं हो रहा है, n-1, अब यहां पर देखो, मैं cut करूँगा इसको, तो यह 3 बन जा, 3, 3, 4 जा, 12, फिर 2 बचा, 28, 3, 9 जा, कितना होगा? 27, 1 remaining, point का 0, फिर 3, तो कितना आ रहा है? 49.33, कुछ answer आ रहा है, ठीक है? कितना answer आ रहा है? 3 point, यहां पर क्या हो जाएगा? 49.33 dot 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 equal to n-1, तो यहां पर क्या हो जाएगा? n यहां के plus हो जाएगा, तो 49.3, यहां पर क्या हो गया? plus 1 equal to n, n की value कितनी आ गई? 50.333, तो आपका अगर exact answer नहीं आ था, अगर आपका तर्म फाइंड कर रहे हो, अगर वो term exact नहीं, exact means क्या होता है? आपका proper answer आना था, आपका answer point में नहीं आना था है, नहीं होता, तो हमने चेक किया, तो क्या मालूम परा? No, no 301 is not in list of this AP, ठीक है? list number of this AP, ठीक है? तो क्या होगा? answer क्या आएगा? no 301 is not in listed number of this AP, ठीक है? तो 301, इस AP का listed number नहीं हो सकता, क्योंकि इसका answer क्या आ रहा है, हमारा end का value हमारा point में आ रहा है, उसका exact answer आना चाहिए था, ठीक है? तो इसका solution भी हो गया, exam में आपको यह statement लिखके आना है, no 301 is not in listed number of this AP, ठीक है? आपको यह statement लिखके आना है, हम आगे बढ़ते हैं, आप next question की तरफ, next question क्या भूला है, देखो ध्यान से, find the sum, क्या गरना है, find the sum, मतलब आपको SN find करना है, find the sum, find the sum of first 12 term of the AP, AP आपको यह देखे रखा है, ठीक है, समझना ध्यान से, AP आपको देखे रखा है, ऐसे से रहता है, find करना आपको sum, मतलब आपको find करना है, SN, तो आपका SN का formula क्या होता है, N by 2, 2a, N minus 1, D. यह आपका formula होता है. ठीके? अब यहापे A की value क्या होगी? दो आपका first term होता है having A होता है. तो कितना होगे? माइनस 37. D की value क्या होगी? A2 माइनस A1. तो A2 की है? आपके पास? माइनस 33. फिर माइनस क्या करना है आपको? माइनस 37. तो यहां पर देखो, 33, minus minus क्या हो जाएगा, plus 37, तो, D की वैलू कितनी आगई, plus 4, अब solve कर दे, N की वैलू कितनी हमारे पास, 12 है, 12 by 2, 2, A की वैलू कितनी है, minus 37, plus 12 minus 1, D की वैलू कितनी है, 4, यह कितना हो कर तो, कि यह आजाएगा, 6, अब 37, 2 हो जाए, कितना होगा, 74 होगा, मुंटिप्लाई कर लो, 37 इंटू 2, 4, 1, कितना होगा, 74, बद माइनस में आएगा, माइनस का साइन है, minus 74, plus, यह कितना हो जाएगा, 11 इंटू 4, अब यहां पर देखो, यह 6 हो गया, minus 74, 11 इंटू 4 कितना होगा, 11 इंटू 4 हो जाएगा, हमारा, 44, अब यह 6 हो गया, 74 में से 44 गया, तो कितना बचा, 0, 3, बट बड़े की साइन, negative में, आपर क्या आजाएगा, minus 30, ठीके, क्या आजाएगा, हमारा, minus 30, अब इसको multiply करेंगे, तो क्या answer आएगा, 6, 3, 18 और यह 0, तो minus 180, क्या आजाएगा, minus 180, यह आपका answer आजाएगा, ठीके, find the sum of the, ठीके, 12 term का, कितना आजाएगा हमारा, minus 180, आपका answer आजाएगा, अब आगे बढ़तें, next question की तरफ, next question क्या बोला हुआ है, देखो ध्यान से, find the distance between the point, एक यह point और एक यह point, इसका हमको distance find करना है, तो use करना है आपको distance formula, chapter number 7 का, ठीके, तो distance formula हमारा क्या कहता है हमसे, distance formula हमसे यह कहता है, कि जो x2 होगा, उसमें तो हम x1 को minus करेंगे, उसका square, plus y2 होगा, तो minus करेंगा y1 को, उसका square, और सबका क्या होगा, under root में, ठीके, तो 2 point क्या है हमारे पास, a, b, और minus a, minus b, यह माल लेते हैं, x1, y1, यह होगा, x2, y2, ठीके, तो value क्या हो जाएगी, अब देखो, यहाँ पर ध्यान से, x2 की value कितनी है, मेरे पास, minus a है, minus a, x2, equal to minus, minus, minus a, तो कितना हो माईनस 2 है, इसका whole square, प्लस, यह कितना हो जाएगा, हमारे पास, minus 2B, जोल square, अब चंबछना, यहाँ पर ध्यान से, minus 2 का square कितना हो जाएगा, हमारा 4 हो जाएगा, और यहाँ पर क्या जाएगा, four a का square, और यहांभी क्या हो जाएगा यह मैं टू का square, 4 हो जाएगा, 4, B का square, हम चाहे तो दोनों के अंदर से 4 को common ले सकते, तो यहां पर आंसर क्या हो जाएगा, मैंने 2 को बाहर निकाल लिया 4 square root को मैंने क्या किया 2 के form में बाहर निकाल लिया तो अंदर क्या बज़ गया मेरे पास A square plus B square तो ये आपका answer हो जाएगा ये वाली question के लिए 2 फिर इसके बाद square root A square plus B square तो आगे बढ़ते हैं next question की तरफ next question क्या कह रहा है find the coordinate of the point which divide line segment joining simple समझो 1 point आपको ये देखे रखा है 1 point ये देखे रखा है वो दो दोनों point देखे रखा है बीच चे उसको 1 point divide कर रहा है उसका आपको coordinate find करना है वो तो divide कर रहा है उसका ratio क्या है 3 ratio 1 आपका यहाँ पे यूज होगा section formula आपके point ये माल लेता हूँ A ये माल लेता हूँ B ये point क्या है मेरे पास 4,3 ये क्या है मेरे पास 8,5 ठीक है ये point माल लेता हूँ P जो divide कर रहा है A और B को ठीक है वो क्या होगा हमारा उसका हमको coordinate find करना है उसका हमको x and y find करना है 3 ratio 1 में ठीक है अब मेरी बात सुनना ज्यान से अब क्या सुनोगे मेरी बात कि यहां पर कॉन्ता फॉर्मुला यह होगा हमारा section formula section formula क्या कहता है हम से कि हमको p point का find करना है coordinate तो section formula क्या होगा m1 m1 क्या होगा हमारा ratio को बोलते हम m1 और m2 यहां पर क्या जाएगा x2 plus m2 x1 divide में m1 plus m2 second क्या होगा m1 y2 plus m2 y1 divide में m1 plus m2 यह हमारा section formula होता है आपको इसको याद ही रखना यह section formula को तो ही आप इस type के sums exam में easily solve कर पाऊगे अब देखो formula के recording m1 कितना है मारे पास 3 है अब x1 देखो यह x1 हो गया यह y1 यह x2 और यह y2 अब x2 कितना है देखो मारे पास 8 है ठीक है में अब लिखके रखों है यह x2 यह रहा यह y2 है plus m2 कितना है 1 है और x1 कितना है 4 है अब ओन में क्या आएगा 3 प्लस 1 अब यहां पे देखो m1 कितना है 3 है ठीक है और y2 कितना है 5 है प्लस m2 कितना है 1 है और y1 कितना है minus 3 है ठीक है अब क्या आजाएगा इधर 3 plus 1 अब solve करते देखो 3 8 कितना कवंटी लगए 24 प्लस यह 4 कितना हो जाएगा 4 हो जाएगा divide में 4 अब यहाँ पे देखो 3 5 जा 15 प्लस minus minus 3 बंजा 3 divide में क्या जाएगा 4 अब यहाँ पे देखना 24 और 4 कितना हो जाएगा 28 by 4 यहाँ पे 15 minus 3 कितना हो जाएगा 12 by 4 तो अगर आपको 4 का table याद हो ता आप एजी बोल सकते हो 4 बंजा 4 7 जा 28 ठीक है और यह 4 बंजा 4 3 जा 12 तो आपके क्या आगया आपका आंसर आ गया और किसका कोडिनेट होगा आपका पी का जो पॉइंट कर रहा है यह पॉइंट कर रहा है इसका एक सेवन कॉमा 3 ठीक है तो इसे के साथ हमारा इसका सुलिशन खतम होता है हम आगे बढ़ते हैं नेक्स पॉस्टन की तरफ ठीक है अब नेक्स कॉस्टन क्या कह रहा है हमसे देखो ध्यान से गीवन 15 कॉट एक वल्टू 8 फाइंड साइन और सैके ठीक है मेरी बात समयतना ध्यान से स्क्राइड करके कॉस्टन को क्या देखे ०िसाइड करने अब को साइन और फांड करें आपको है मेरी बात सुन ने ज़्यान से यहां पर देखो कॉट संफ Chapo Cobra te very helpful कौnt है और यह क्या है ना यह है यह यह फंजा एगा डिवाइड की है क्या है टिवाइड हो यह कि अगर आपको तैन का पता हो टैन का dest m होता है और 10 का क्या होता है perpendicular upon base तो कॉट का क्या हो जाएगा base upon perpendicular उसका उल्टा ठीक है अम लोग ट्राइंगल यहां पे ड्रॉख करते हैं माल यह हमारा triangle है एंगल ए पर देख रहे हैं हम लोग तो एंगल ए उसके सामने वाला क्या होता है कि एक you nasze पर्पैंडी कुलर ये क्या ओजाएंगा फ्री तो यह हमारा एंग्ल मानतों में यह बी ओ गया इस एंगल जी हम ऐए है थी का कि अभगायी मेंगल से नहीं घू hatte को पर पेंडी कुलर कितना हैम आरे 15 है और बेज केतना है हमारे पास 8 है हमारे पास है इसक्वेर होता है 225 होता है 64 अब 289 इसका होगा 17 होगा अगर आपको डारेक स्क्वेर याद होंगे तो आप उसको इसली यहां पर 17 लिख सकते हैं कितनी वैलू आएगी 17 आजाए कि वैलू हाइपोटेनियस की अब फाइं प्रपांड करना हैं समझों अब फाइंड करना हैं मेरे पास 15 है और हाइपोटेनियस कितना है 17 varies 15 आइपोटेनियस कांजा कितना आजाएगा 15 गांजाएका 15x17 मेरी को होता के से के क्या होता है से के होता है मेरे पास का राइसिप्रोगतर कि आंतर की टाईगा 17 ओ पॉक्हें 7 और बेस dari 8 ऐसिक sake होते हिश्सक इसका स्लूशन करते हैं आगर बढ़ते Competition कि तरफ ठीक है अब नेक्स कॉस्टन क्या कह रहा है हमसे देखो ही बूलेट साइन 30 कॉस 45 कॉस 30 और साइन 45 ठीक है इसको हमको इबूलेट करना है मेरी बात सुनना ध्यान से यह आपकी स्टेंडर्ड वैलू है आपको वह टेबल याद हो थैप्टर नम्मर एट का उसके अंद लिचाल को स्टेंडर्ड अब मयद इसको सॉल्फ करों यहां पर कितना हो जाएगा देखो में हो जाएगा नीचे के आजाएगा नीचे वाजाएगा यहाँ पर क्या हो जाएगा रूट 3 यहाँ भी क्या जाएगा तू रूट 2 इसका हम सॉल्फ करते है आगे क्या सीं आ जाएगा तू रूट 2 ऊपर क्या स्वाइगा वन प्लस रूट 3 तो यह आपका आंसर हो जाएगा ठीक अ हम सायं थाटे के वैल कितनी होती है 1 by 2 और स्वाय कितना होता है दो कोangen सब्सक्राइब होता है रूट तो टू अब यहां पर देखो अमने क्या किया लिया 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 किल लिया गया रूट टू और पर आ गया रूट त्री सब्सक्राइब किया है तो तो इसको रच्णालाइज कर सकते और रूट दिए होगा तो यह कितना हो जाएगा देखो root 2 into 1 root 2 plus root 2 into root 3 तो क्या हो जाएगा root 6 और नीचे क्या हो जाएगा 2 और root 2 root 2 क्या हो जाएगा आपका 2 तो कितना आजाएगा root 2 plus root 6 2 into 2 कितना हो गया 4 तो आपका यह answer चलेगा ठीक है तो यह आपका right answer है यहां तक करोगे कोई problem तो नहीं है बट अगर नीचे आपका square root में आ रहा है त्राइ करो कि उसको rationalizing पर ले जाओ ठीक है आपको यह सोटी ग्लाज में सिखाया गया होगा rationalizing ठीक है तमने क्या root 2 rationalizing किया अब देखो तो मेरा नीचे के तो form में आया ना वह कोई exact form में है नहीं है तो इसी के साथ मेरा इसका solution खतम होता है हम आगे बढ़ते next question की तरफ ठीक है अब next question क्या कहे रहा है समझना थ्यान से देखो एक सरकस है artist climbing 20-meter long rope which is tightly straits मतलब कि वह तो rope तो टांगा है ना माल लो कि एक pole है मैंने क्या कि इस को नीचे मावी मेरा क्या से एक तो है मैं बेसी बंन आ हारे मेरा पॉल है तो यहां se मैने क्रसी फेक आँ थी मेरा ग्राउंड है कि अगर मैं रसी फेक है कि इस मातलब रसी ऐसे कुछ है रसी पुरी टाइट है रसी कैसी का सब्सक्त Cash Via Puri एकauft इगदम सब्सक्राइब टाइट इतना संभर्जना है अपसका किसे की अगया है इसको किलीघ मंधा गया है एक लिखा किया है वह समझना द्यान से है कि यह लिखा हुआ है from the top of the it's called टीके अ कूं उसके टॉप पे भांगा गया है is how do the height of the pole क्या find करना है आपको इसका height find करना है मतलब कि यही आपको height find करना है यह आपको height find करना है और क्या देखे रखा है question में देखे रखा है if the angle made by the rope with the ground level is 30 degree ठीके यह जो rope था आपका rope था और जो ground level था इसका जो angle बन रहा है वो कितना angle आपका 30 degree है इतना आपको देखे रखा है ठीके ओके और आपको एक चीज़ और देखे रखा और आप question चाहिछ से read की हो starting से कि circus artist is climbing a 20 meter long rope ठीके आपको है ना जो rope है ना उसका भी length देखे रखा है कितना है 20 meter है आपको height find करना है अब मेरी बात सुनो यह तो question है आपका application of trigonometry उस chapter का है अब कैसे find करोगे देखो आपको यह height find करना है तो यह देखो कि बात करो और right angle triangle है मेरा right angle triangle है height find करना है मतलब यह height find करना है ही क्या होगा हमारा perpendicular होता है यह क्या होता है base और होता है hypotenuse का कॉस का और टैन का क्या relation होता है perpendicular के साथ base scale और हाइपने के साथ तो आप उसको easily solve कर सकते हो तो मुझे इतना पता है कि जो sin theta होता है वो क्या होता है perpendicular upon hypotenuse अब theta मतलब क्या होता है angle जो आपको देखे रहे है 30 देख रहे है sin 30 equal to P मतलब perpendicular तो यह आपको height बताना ही है मतलब यह क्या हो गया आपका height of pole यह आपको बताना ही है और नीचे क्या आगया आपको hypotenuse जिसकी value आपको देखे रखी है 20 meter ठीके तो try करना कि जिस side पर एक side की value देखे रखी होगी और जिस side का आपको find करना है उनका relation दूनना यहाँ पर मैंको इसकी value देखे रखी यह hypotenuse की इसका मैंको find करना था तो मैंने इसका relation दूनना sine theta से और theta क्या होता है हमारा angle जो हमको 30 दिखे रखा है अब मेरी बास सुनना sine 30 की value कितनी होती है 1 by 2 कितनी value होती है 1 by 2 आपको value याद होना चाहिए ठीक है equal to height of pole जो हमको find करना है upon में क्या आजाएगा 20 ठीक है अब यह 20 यहाँ जाएगा तो क्या हो जाएगा multiply में आजाएगा 1 के साथ तो यह देखना यहाँ पर क्या आगया 20 उपर आगया ठीक है और यहाँ पर 2 नीचे आगया equal to height of pole अब मैं solve करो 2 बन जा 2 10 जा तो height of pole कितना आया मेरा जो pole की height थी ओ कितना आया height of pole is 10 ठीक है और किसमें देखना रहा क्या आगया मेरा 10 meter तो इसी के साथ हमारा इसका solution भी खतम होता है हम आगे बढ़ते है next question की तरफ ठीक है अब next question आपको समझना है यहाँ पर क्या दिया होए देखो a toy is the form of a cone with radius इसके लिए इतना mounted मदला mounted उपर on the hemisphere of the same radius ठीक है समझो ध्यान से क्या कहना सारा इसके अंदर simply कि एक आपका hemisphere है माल लो यह आपका hemisphere है ठीक है यह hemisphere के उपर है न एक cone है कुछ इस टाइप का toy है ठीक है समझना है आपको यह आपका hemisphere है इसका दो base है उसके उपर माउंटेड है हमारा एक cone ठीक है और दो radius है दोनों का समझा ठीक है अब क्या find करना ऊछ रेडियस हमको देखे-रखा है क्या देखे-छाल्ग peace the lateral height of the korn is 12.5 lateral height क्या होता है आपका अल होता क्या कhone चाहिए ठीक है तो रेडियस आपको देखे रखा थो 3.5 cm related height मादल आपको देखे-रखा 12.5 cm अब आपको find करना है तोग को तोटल पिएरिया ओप डाइग्राम बनाया है वह किस से मिलके बना हुआ है कोन से मिलके बना हुआ है और यह वाला है से मिलके बनावाइ देखो में पको अलग अलग करता हूं MAAR,och this is his homism ग्रीन वाला क्या है कोन है मेरा कोन का curve surface area कर लाइन कर रहा हूं इसका क्रटेश एरिया ठीए प्लस में क्या है का करफ सर्फेस एरिया ओफ हेमिस्फेर नीचे वाला क्या है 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 अगर दोनों को मैं प्लसा रहां का तोacz़े मां अब आपको jour से एरिया ओव 14 का फॉर्मना करना है उसके बाद अब देखो ठीक है अब यहां पर ध्यान देना अच्छे से दोनों के अंदर क्या कॉमन है दोनों के अंदर पाई कॉमन है और क्या कॉमन है और क्या कॉमन है ठीक है रिमेनिंग क्या बच गया और क्या बच गया और क्या बच गया टू आर का स्क्वेर था तो बंटे हमने common ले लिया, तो बंटे हमारा र बच गया remaining, ठीक है, अब हम लोग यह value पूट करते, ठीक है, अब पाई की क्या value लेनी है, यहां पर हमको question में नहीं दिया हुआ है, देखो यहां से question के अंदर, कि पाई की क्या value लेनी है, वो कुछ दिया हुआ नहीं है, अगर दिया हो, तो यह आपको लेना, अधरवाज आपको नहीं लेना है, ठीक है, इतना आप लिख लो फटावल पहले, उसके बाद मैं solve करने के लिए, मैं rough करने जा रहा हूँ ओपर, ठीक है, तो पाई की value कितनी लेनी है, आपको 22 by 7 लेनी है, R कितना है, आपका 3.5 है, L कितना ह आपका 3.5 है, ठीक है, अब solve करते हैं, मैंने सब value पूट कर ली, L की value यह रही, और R की value यह रही, मैंने आप पूट कर ली है, ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, 22 by 7, 3.5 है ना, तो पॉइंट कर लोगा, तो क्या हो जाएगा, नीचे 10 आजाएगा, यहाँ भी देख हमारा 19.5, अभी देखो, 7 बंजा, 7, 5, 6, 5, 5, 5, 5, 5, 2, ठीक है, अब यहाँ पर देखना, 2 बंजा, 2, 11, ठीक है, इसको एक बाद रिपीट करना, आपको समझ माझा है, कि मैंने कट कैसे किया है, क्या बज़ी गया, मेरे पास 11 बज़ी गया, और multiply में क्या आगया, 19.5, ठी 10, 11 के बज़ी गया, कितना आगया, 200, अपको एक नमर यहाँ पर क्या आगया, पॉइंट, तो कितना अंसर आएगा, multiply करके, 214.5, अब यहाँ पर क्या है, किस में दिया हुआ है, आपको देखो, यहाँ से, आपको दिया हुआ है, सेंटीमीटर में, ठीक है, किस में दिया सेंटीमीटर स्क्वेर, ठीक है, तो अगर आपकी स्टेटमेंट लिखना हो, तो आप लिख सकते हैं, स्टेटमेंट भी, ठीक है, the, ठीक है, the total surface area of toy, ठीक है, is 214.5 सेंटीमीटर स्क्वेर, यह आपका आंसर हो गया, तो इसी के साथ हमारा, इसका solution कदम होता है, आगे बढ़ते हैं, next question के तरफ, ठीक है, अगर मैं बात करूँ अब next question की, तो next question भी कुछ है न, इसी type का है, ठीक है, बड़ आपको ध्यान देना, इसके अंदर, इसके अंदर आपको area, अल्टेना आपको यह ध्यान देना है, ठ a tent is in the form of cylinder, of diameter, इतना, and height is equal to 8 meters, surmounted by the cone of a equal base, and the height is 6 meter, volume कितना है, इतना आपको तेखे रखा है, तो समझना, diagram कैसा बनेगा, आपका tent है, क्या form हो रहा है, उस cylinder पे form हो रहा है, ठीक है, और सर्मांट रहा है, तो समझना, यह ध्यान से इसको, ठीक है, कि आपको यह cylinder का है, कु उसके उपर हैना हमारा कुछ कोन बन रहा है, ठीक है, कुछ ऐसा कहना चाहरा है, यह हमारा tent है, ठीक है, यह हमारा क्या है, tent है, tent is a form of cylinder, of diameter, 4.2, तो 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 इसका diameter हो हमको देखे रखा है, diameter क्या देखे रखा है, हमको, T हमको देखे रखा है, 4.2 meter, ठीक है, तो क्या देखे है अमको देखो ध्यान से और देखे रखा है by the coin, तो height देखर को चिलेंडर की height है, confuse भो ना, यह जो आपने लिखा ना, यह सब cylinder का है okay? अब को को की बात करू मैं, तो cone का क्या देखर रखा है मेरे को और? देखो by a coin of equal base and height 6 6 meter, कितना देखे रगा है मेरे को, 6 meter, इसका height देखे रगा है मेरे को 6 meter, कॉन का, देखो मैंने, cylinder के height को small x से दिखाया है, और cone के height को दिखाया है मैंने, capital S, ते, और find क्या करना है, देखो find करना है मेरे को, the volume of area in the tent, volume find करना है, tint का, तो वॉल्यूम High करूंगा मैं, volume of air in the tent करूंगा, आपको इतना समझ महीं आना चाहिए कि तो tent है, तो हमारा यह पूरा है, पстрिक τι से मिल के बना हुआ है, यह मिल के बना हुआ है कौन से, और कि कि वाल्यूम को प्लस करूंगा तो वह मेरा actual मेरे को टेंट का वाल्यूम देगा तो यह भी रहते हम गया उस जासा ही बढ़ इसमें एरियाद उसमें क्या है वॉल्यूम है यहाप समझ्झना वॉल्यूम ऑफ cylinder ठेके volume of cylinder plus cylinder का volume क्या आएगा volume of cone ठेके volume of cone अब volume of cylinder आपको formula पता होना अचिए formula क्या होता है ? pi r square h ठेके आपको formula पता होना चिए volume of cone का formula क्या होता है 1 by 3 pi r square x ठीक है ये formula होता है volume of cone का ठीक है तो आपको formula याद में रखना है formula क्या आएगा आपका pi r square x pi r square x और इसका formula क्या होता है 1 by 3 pi r square x ठीक है ये formula आपको याद रखना है अब मेरी बात सुनो cone के height को हमने क्या माना था कोन के height को हमने माना था capital s ठीक है अब हम value पूट करते है फटक से और solve करते है और उच्छे पहले देख लो यहाँ पर एक चीछ क्या common है इन दोनों के अंदर pi common है r square common है ठीक है इतना common है तो मैं यहाँ पर rough करने जा रहा हूँ इसको यह line को आप लिख लेना ठीक है क्या common है देखो common है आपका पाई r square यह common है remaining क्या बच गया h बच गया यहाँ पर क्या बच गया 1 by 3 capital s इतना बच गया ठीक है तो आप पहले यह लिखना बाद में यह formula लिख लेना अब हमना value पूट करते हैं अब हमने value पूट करूँ तो value की value कुछ देखे रखिए तो पाई की value हमको यहां भी कुछ देखे नहीं रखिए ठीक है तो पाई की value कितनी लेंगे 22 by 7 22 by 7 r कितना है मेरे पाद अगर diameter 4.28 r कितना होगा diameter का half होता है तो क्या हो जाएगा 4.2 का half कितना हो जाएगा 2.1 का square अब देखो यहां पर height कितना है इसका 8 plus 1 by 3 इसकी height कितनी है कौन की 6 ठीक है इंटू में आ गया 6 अब यहां पर देखो 3 1 जा 3 2 जा 6 अब solve करूं देखो 22 by 7 into 2.1 into 2.1 क्योंकि square form में अब 8 plus 2 8 plus 2 इतना आप लिखलो अच्छे से अब रफ करने जा रहा हूं ठीक है तो यहां पर देखो अब 22 by 7 into 2.1 लो यहां पंट रहा क्या आ जाएगा 10 पड़े क्या जाएगा 10 आ जाएगा 22 बचा इंटू में 3 बचा इंटू में 21 बचा आप अपन में क्या आ गया 10 आ गया अब 22 3 जा कितना होगा 66 into 21 अपन में 10 अब 66 into 21 कितना हो जाएगा 6621 6831 तो कितना आ रहा है देखो जान से टीक है कितना आ रहा है मेरा answer 1386 अपन में 10 10 है तो एक पॉइंट सओर की क्या आ जाएगा युनिट प्लेश से यहां से 1 पॉक्ट पाइंगा तो 138.6 अब किसमें देखे रखा यां को देखो ध्यां से यहां पर यूनिट बहुत बहुत हम इंपॉर्टेन होता है समझना यूनिट बहुत हम पुल्यान के मां माग घ्जामित लुए कि म अबख प्यों होता है क्यों पिर आन को नच भी संगा उसमें क्या लगता है मतलब 3 के लिगेगा और प्रता है क्या लगता है तो क्या संभिड़ें इसको दियान में रखना तो यहां पर दो क्या दियो होगा, next question, for a given frequency distribution in usual notation, a की value हमको देखे रखिए, sigma fi की value देखे रखिए, sigma fi ui की value देखे रखिए, और h की value देखे रखिए, find the mean of the data, देखो यहां पर आपको direct value देदी गई है, आपको table नहीं दिया, direct value देखे आपको confused नहीं होना है, कौन कौन सी value देखो, a की value देखे है, sigma fi की value देखे है, sigma fi ui की value देखे है, और h की value देखे है, find करना है आपको mean, तो समझना है यहां पर दियान से, क्या क्या देखे रखिए, a की value देखे रखिए 32.5, sigma fi देखे रखिए 35. 5.35 यह देखे रखा है ठीक है 35 देखे रखा है सिग्मा देखे रखा है माइनस 23 और एच देखे रखा है 5 find करना है हमको mean find करना है तो mean क्या होता है हमारा x-bar यह हमको find करना है अगर आपको अब है न आपका step deviation वाला formula याद हो कौन सा formula step deviation method mean का अगर आपको याद हो तो आपको पता होगा उसके अंदर ही यह सब value यूज होती है sigma fi और ui वाला form ठीक है किसमें आता है step deviation method के अंदर ही आता है upon में sigma fi into h तो देखो यह आपका formula होता है ठीक है यह आपका क्या होगा formula होगा तो formula के अंदर आपको डैरे की सबकी value देके लिए एक की value क्या देके रखी है 32.5 32.5 इसकी value क्या देके रखी है आपको minus 23 इसकी value क्या देके रखी है आपको 35 into h h क्या देके रखाए आपको 5 इतना आपको देके रखाए आप छॉल्फ करना है आपको 5 बन जा 5 7 तो कितना हो गया देखो 32.5 plus और minus क्या हो जाएगा minus 23 by 7 अब आपको 23 को 7 से डिवाइड करना है तो देखो अगर मैं डिवाइड करू 23 को 7 से 23 को 7 से तो 7 3 जा कितना होगा 21 2 बचेगा पॉइंट का आजाएगा 0 7 2 जा 14 कितना बचेगा 6 पॉइंट का आजाएगा 0 7 8 जा कितना होगा 56 4 बचेगा पॉइंट का आजाएगा 0 7 5 जा तो कितना आ रहा है देखो 32.5 minus 3.285 3.285 अब आपको माइनस करना है 32 में से 3.285 को ठीक है यही वैलू आई है ठीक है इसको माइनस करना जा मैंनस को मिलाना सी को माइनस के अंदर या प्लस के अंदर पॉइंट को पहले मिलाना सी को ठीक है अगर मैं पॉइंट को मिलाओंगा तो पॉइंट कितना हो जाएगा 32.5 म माइनस करना- Yeah ुद्रो जेरो यहां पर देखो क्या हो जाएगा 10 हो जाएगा 10 में से ऐक्र में यह क्या और भीूर ज़ाएगा यह हो जाए-गा- इन-न ग्या तो रिपंन प्षी यह tidak मैं पार नय्त कितना हो जाएगा 2 तो कितना आंसर आ रहा है 29.215 तो यह आ गया आपका में खांसर इसे के साथ हमारा इसका solution भी खतम होता है ओके हम आगे बढ़ते हैं ओके ठीक है तो देखो हमारा section B B complete हो चुका है अब section B के अंदर आपको हर एक सम का मेंना solution दे दिया है आपको इसको देखना एक बार और खुट ट्राई करना है और उसके बाद कुछ प्रॉब्लम आपको आ रही है या अदर्वाइस आपको वीडियो में कुछ प्रॉब्लम आ रही है कि कोई समझ में नहीं आया तो आप मुझे बता सकते हो ठीक है तो आप में लोग खतम करने जा रहे section B section B मारा खतम हो चुका है ठीक है अब मिलेंगे आपको next वीडियो में section C के साथ ओके बाई बाई एवरिवन